हेलो एवरिवान वेलकब तो माई चैनल देखिए फ्रेंड्स आज मैं टू कलर लगा के आपको बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बनाना सिखाऊंगी तो फ्रेंड्स आज हम लेडी सोक्ष बनाएंगे अंगुठे वाली और वह भी बहुत ही आसान तरीके से बिगनर्स भी इसक की सकते हो आप निडल्स का यूज किया है और फंदे हम बिल्कुल सिंगल त्रेड से डाल लेंगे बहुत ही आसान तरीके के फंदे डाल लेंगे और फ्रेंड्स मैं इसमें 26 फंदे डाल लोंगी यह देखिए एक हमारा यह हो गया ऐसे पकड़ने से यह दो कि तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस इसी तरीके से मैं इसमें बाकी फंदे भी डाल लेती हूं तुन्टी सिक्स फंदे डाल लेंगे फिर हम इसको बनाना स्टार्ट करेंगे इदेखिए इसमें हमने 26 फंदे डाल लिये हैं 26 फंदे डालने के बाद हम इसको यह हमारे उल्टी साइड है यह सीधी साइड है तो फ्रेंड्स हम इसमें एक सिंपल सिंपल ऐसे इसको उल्टा उल्टा बनाके फस्ट रो है आराम से बनाएगा ऐसे उल्टा उल्टा बनाके हम यह पूरी रो कम्पलीट करेंगे यह देखिए इसी तरीके से आप इसको बना लेजिए फंदे आप इतने ही डालिएगा इसमें अगर आपको बड़े साइज की बनानी है तो वो भी मैं आपको आगे मेजर्मेंट बताऊंगे आप फंदे इतने ही डाल के आप इसके स्टार्टिंग करिएगा सारे फंदे हम इस तरीके से बना लेगे पलट लेगे यह हमारी सीधी साइड है तो सीधी साइड से भी फस्ट वाले को उतारेंगे और ये रो भी हम इसी तरीके से उल्टा बनाते हुए इसे हम पूरा करेंगे यह देखिए किनारे के फंदे को हम त्रैड पीछे करके सीधा बना लेंगे यह देखिए दो रो उतार ली है हमने इसमें उल्टी और सीधी साइड से अब फिर से हम इसमें उल्टी साइड आ गई है तो यहां से मैं इसमें अपना एक कलर और लगाऊंगी आपके पास जो भी कलर हो आप से लगा लीजिए यहां पर आप नोट लगा लीजिए मैं इसको ऐसे इसके अंदर दबा दूंगे यह देखिए दो थोड़ा साब इसको ऐसे अंदर रखें तेन चाल पांच 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 तेरा फंदे ही हम इस कलर से बनाएंगे यह फंदे अब इस रो में हम नहीं बनाएंगे लेकिन ध्यान से देखिए हम इसको एक फंद हम ऐसे उतार लेंगे ऐसे इस फंदे को ऐसे रैप करेंगे और पलट लेंगे ध्यान से देखिए यहाँ पर गैप नहीं आएगा इसलिए हम यह ऐसे करेंगे इसको बनाएंगे नहीं इसको उतार लेंगे और इस साइड से हम इसको बना लेंगे हर बार आ यह देखिए अब फिर से पलट लेंगे अब जो भी आपका बेस कलर हो अब हम इससे बनाएंगे इसको ठाइट कर लेजिए यह देखिए हम यह 13 फंदे भी इस कलर से बनाएंगे और इस रोग को हम आगे तक लेके जाएंगे कलर आप यहां पे अपने पसंद से कोई भी लगाए यह देखिए यह रैक क्यों फंदे बना लेंगे और आगे का भी हम यह एंड तक बनाएंगे जब इस कलर से मनाएंगे तो हम लास्ट तक बनाएंगे और दूसरा कलर आप लगाओगे तो उसके आपने तेरा फंदे ही बनाने हैं पीछे करके इसको हम सीधा बना देंगे ताकि हमारे यहां पर किनारे की फिनिशिंग आई पलट लेंगे यह देखिए इस साइड से इस फंदे को उतार लेंगे और यह पूरी रो मैं उल्टा उल्टा बना की कंप्लीट करूँ यह देखिए अब फिर से पलट लेंगे एक बार उड़ देखिए फिर से हम अपना यह कलर लगाएंगे एक इसको आप हर बार ऐसे टाइट कर लीजिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा और तेरा तेरा फंदे बना लिए एक यह और उतार लिया और इसको आपने ऐसे रैप करना है ध्यान से देखिए और इस साइड से इसको उतार लेंगे यह थ्रेड हमारा यहां से आएगा तो यहां पर बीच में गैप नहीं बनेगा क्योंकि एक बार हम हाफ फंदे बनाते हैं और एक बार हम लाश्ट तक जाते हैं तो यहाँ पे हमारा बीच में गैप नहीं आएगा बिल्कुल भी गैप नहीं आएगा देख सकते हो आप तो फ्रेंड्स इस तरीके से देखिए मैंने ये दो धारी आपको बता दी हैं इस तरीके से मैं ये बीच धारी बनाऊँगी ये इस कलर की एक और दो और अब देखिए दो रो हमने इसकी उतार ली फिर से जो भी आपका बेस कलर है वो आप लिए ऐसे और ये पूरी रो लास्ट तक हम इसे बना देंगे इसी तरीके से आपने इस डिजाइन को आगे तक रिपीट करना है मैं इसको बना लेती हूँ कम्प्लीट फिर मैं आपको दिखाऊंगी ये देखिए जो दूसरा कलर रगाओगे उसकी हमने दो रो ही बनानी है और ये देखिए अब इसको हम आगे तक बना लेगे कि देखिए सारे फंदे हम केनारे वाला फंदा आप ऐसे सीधा नहीं यहां पर चोटी सी बनती जाएगी जो बहुती फिनिशिंग के साथ हमारी ये त्यार होगी तो देखिए इस तरीके से फ्रेंड्स मैं यहां पर सीधी साइड से देखिए एक दो दो मेरी धारी बन गई अठारा धारी मैं यह और बनाऊंगे इस तरीके से इसकी लुक आएगी देखिए बिल्कुल भी बीच में आप गैप नहीं है इसी तरीके से आप फंदे को रैप करिएगा तो मैं इसे पूरा कर लेती हूँ फिर हम आगे का बनाएंगे देखिए मैंने इसे कंप्लीट कर ल बना लिए हैं और 20 बनाने के बाद मैंने यह उपर दो धारी यह बनाई है इस कलर की जो भी बेस कलर था एक तो हमने बनानी थी ऐसे और एक मैंने और बना दी यह देखिए अब देखिए हम उल्टी साइड है इस कलर को अब हम फिलाल हटा देंगे फिर हम इसको एड़ अब देखिए यहां से हमने अपने अंगुठे की शेप देनी है तो देखिए कैसे देंगे यहां से मैं दस फंदे गटाऊंगे दो का एक किया एक, दो, ड्यान से देखिए, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, और यह दस, यह देखिए, दस फंदे मैंने यहां पर वैंड ओफ कर दिये, गटा दिये हैं, अब देखिए, यह रो हम इसी थ्रेड से बना लेके, ध्यान से देखिए, थोड़ा सा बस यहां पर चेंज है, आगे फिर हमने उसी तरीके से बनाना है, जैसे हमने अभी बनाया है इसको हम ऐसे सिधा बनाएंगे, तो देखिए, ऐसी हमारी यह लुक आएगे, पलट लेंगे, इस साइड से भी इस रो को, फस्ट वाले को उतार लेंगे, और यह हम ऐसे बनाएंगे, यह देखिए, यह दो लाइन हमारी साइड आ गई, और दो लाइन हमारी साइड आ जाएंगे, तो देखिए फ्रेंड्स, यहां पे हम अपना यहां पे, यह हमारा अंगुठा हो गया, यहां पे हम फिर से हमें दस फंदे बढ़ाएंगे, एक द्यान से देखिए, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, और दस, दस फंदे हमने वापस इसमें बढ़ा लिए हैं, आप देखिए, इनको अराम से उतारिएगा, आप इस तरीके के फंदे डालते हैं, तो बीच में हमारा गैप नहीं बनना चाहिए, बिल्कुल ही हाथ रोक के अराम से आप इनको बनाईएगा, देखिए, दस फंदे गटाए थे, दस हमने अपने वापस इसमें, बढ़ा लिए, अब इस रोको हम, ऐसे ही बनाएंगे, इस साइड से भी इस रोको मैं, ऐसे ही बनाऊगे, उल्टा-उल्टा बनाके, लाष्ट तक, यहां तक मैं इसको पूरा करूँ, देखिए, हमने बना लिया है, इस साइड भी फ्रेंड्स, मैंने यहां पे सीधी साइड से मैं आपको दिखाऊंगी, यह देखिए, हमने यहां पे चार रो बना रखी है, तो इस साइड भी मैं यह उल्टी साइड से और सीधी साइड से इसमें दो रो और बनाऊंगे, बिल्कुल सेम हमने उस साइड का भी पार्ट बनाना है तो मैं ये दो रो बना लेती हूँ इस साइड से भी और इस साइड से भी इसको उल्टा-उल्टा फिर मैं आपको आगे का दिखाऊं ये देखिए इस साइड भी फ्रेंड्स मैंने इसमें चार रो उतार ली हैं आपने बिल्कुल एक जैसा बनाना है दोनों साइड से ये देखिए अब हम अपना ये वाला कलर लगाएंगे तो आप एक बार मैं आपको स्टार्ट करके देदूं बिल्कुल हमने जैसे नीचे बनाया था उसी तरीके से उपर बनाना है उतना ही इसकी आप नोट लगा लेजिए देखिए, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा और तेरा और ये उतारेंगे और इसी तरीके से इसको रैप करेंगे देखे फ्रेंड्स, कहीं पेवी आपको इसमें गैप नजर नहीं आएगा ये देखिए, बहुत ये सफाई के साथ बनता है दोनों साइड से, ये देखिए, ये हमारी सिदी साइड है, बिल्कुल भी इसको ऐसे र बना के दिखा दी है 20 धारी मैं इसी तरीके से इसमें बनाऊंगी अगर आपको बड़े साइज का बनाना है तो आप इसमें धारी ज्यादा बना लीजिए इनी से बड़े पैर की बनती है यह देखिए जैसे मैंने यहाँ पे 20 धारी बनाई थी तो आप 22 बना लीजिए 24 बना लीजिए जितनी भी आपके पैर की लंबाई है वो यहीं से बड़ेगी छोटी बनानी है तो कम धारी बना लीजिए अब देखिए अब हम यह कलर लगाएंगे और यह पूरी रो अब के बार हम लाश्क तक बना देंगे बिल्कुल सेम इसी तरीके से आपने बनाना है तो मैं इसको 20 धारी इसमें बना लेती हूँ एक मैंने आपको बना के दिखा दी 19 धारी मैं इसमें और बनाऊंगी बिल्कुल सेम फिर मैं आपको आगे का बताऊंगी आगे हमें क्या करना है कैसे इसकी सिलाई करनी है पूरा मैं आपको पैर में डाल के दिखाऊंगी इसकी लुक कैसे आएगी यह देखिए यह इस पार जब आप बेस कलर लगाओगे तो ये लाश्क तक आप इसको ऐसे बनाईएगा इसको आप से धामानाईएगा देखे बहुत ही फिनिशिंग आएगी ये देखे इसी तरीके से फ्रेंड से हम इसको बनाएंगे तो मैं इसे कंपलीट कर लेती हूँ ये देखे बिलकुल हमारा यहां से बिलकुल सेम बना है और इतना ही मैं पार्ट इसका आगे बना लेती हूँ फिर मैं आपको आगे दिखाऊंगे यह देखिए 20 लाइन मैंने इस साइड बनाई थी और 20 लाइन ही मैंने इस साइड बना ली है यह आप देख सकते हो बिल्कुल सेम बनानी है आपने एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, ठारा, उनिस और बीस और यह देखिए जैसे हमने स्टार्टिंग की थी यहां से हमने फंदे डाले थे और उपर मैंने ये दो रो बनाई थी फिर मैंने ये कलर लगाया था तो देखिए ये मैंने दो रो बना ली है और जो हमने फंदे डाले थे अब हम यहां पे फंदे बंद कर देंगे बिल्कुल आपने सेम वैसे ही बनाना है फंदे हम बंद कैसे करेंगे दो में निडल डाली दो का एक कर दिया वापस डालेंगे फिर से दो का एक कर देंगे फिर से वापस डालेंगे दो का एक कर देंगे सारे ही फंदे आपने इस तरीके से बंद करने है यह देखिए दो का एक करेंगे फिर से वापस फंद डाल लेंगे एक फंद आगे से लेंगे और दो का एक कर देंगे यह देखिए तो ऐसे हमारे फंदे बंद हो जाएंगे मैं सारे फंदे बंद कर लेती हूँ उसके बाद फिर मैं आगे का दिखाऊँ देखिए मैं बिल्कुल लास्ट में आ गई हूँ इसमें देखिए हम थोड़ा सा ये बड़ा थ्रेड काटेंगे इसी से मैं सिलाई कर देंगे हम इसमें देखिए अब फ्रेंड्स हम इसकी सिलाई करेंगे तो देखिए मैं आपको थोड़ा सा पता दूँ ऐसे ही इसकी हम इस पार्ट की ऐसे सिलाई करेंगे ये देखिए इसकी हम ऐसे सिलाई करेंगे और निचे वाले की ऐसे सिलाई करेंगे यह तक सिलाई करेंगे एक, दो, तीन, चार, पान, छे छे धारी तक मैं यह छोड़ दूँगी यहाँ पर आगे हम इसकी अंगुठी और पंजे की हम शेप बनाएंगे इनकी हम ऐसे सिलाई करेंगे दोनों की यहाँ तक मैं ऐसे सिलाई करेंगे बैक साइड से और यहाँ तक की अभी मैं आपको दिखाऊंगी की हम इसकी कैसे सिलाई करेंगे आगे से हम इसकी ऐसे सिलाई करेंगे मैं सुई में धागा डाल लेती हूँ देखिए आगे से मैंने एक एक, दो, तीन, सोरी यह गिनेंगे यह लवा ले एक, दो, तीन, चार, पांच, छे छे धारी मैंने ये उपर रख ली है और ये जो कलरक है ये हम मैं इस कलर पर यहाँ पर लगाऊंगी ये देखिए सिद्धी साइड हमने इसकी अंदर कर ली है बहुती सफाई के साथ हम इसकी ये सिलाई करेंगे जैसे आपको आती है आप वैसे ही आराम से करिएगा अब ये देखिए आगे हम इसकी थोड़ सी गोलाई बनाएंगे ये देखिए जाद बनाएंगे इसे कर दोड़ से की रड़िए कि देखिए आप ऐसे इसको थोड़ा सा आप इसको खेज दीजिए तो यह इसकी यहां पर गोलाई बन जाएगी अंगुठे की प्रोपर हमारी शेप आजाएगी अब इसी वह हम अंदर ही अंदर यहां पर नीचे ले आएंगे क्योंकि हमने इसी तरीके से इसकी सिलाई करने देखिए एक दो तीन चार पांच छे छे लाइन हम अंदर की तरफ इसको फोल्ड कर देंगे बिलकुल आप प्रोपर ऐसे इसको फोल्ड करिएगा 6 लाइन हमने इसमें फोल्ड कर ली और अब हम इसकी भी उसी तरीके से सिलाई करेंगे इसकी भी हम आगे से थोड़ इसी गोलाई बनाएंगे देखिए ऐसे थोड़ा साप इसको खीच दीजिए और इसी को हम थ्रेड को वापस है नेचे ले आएंगे ये देखिए मैं आपको सिधा करके दिखाओंगे ओपर से हमारी गोलाई आ गई है मैं आपको इसको पैर में डाल के दिखाओंगी जब आपको इसकी प्रोपर शेप नजर आएगी आप देखिए फिर से हमें इसको उल्टा ही करेंगे और यह हम नीचे से ऐसे बिलकुल धारी से धारी मिलाके हम इसकी ऐसे सिलाई कर लेंगे बिलकुल आपने उपर नीचे नहीं करना है देखे जो मेरी pink की दारी है वो मैं pink से match करूँगी आगर ये हमारे देखे सबसे पहले green है तो मैं इसको green से फिर मेरी ये है बिल्कुल ऐसे दारी से दारी मिलाते हुए मैं इसकी silahe करूँगी तो मैं इसकी यहां से नीचे से इस साइड और यहां पे फिर से हम थोड़ी सी गोलाई बनाएंगे वो मैं आपको दिखाऊंगी और फिर मैं यहां उपर तक इसको सील दूँगी गुलाई हम इसी तरीके से बनाएंगे जैसे हमने आगे बनाई है थोड़ी सी हम यहापे शेप दे देंगे तो मैं इसे सील लेते हूँ फिर मैं आपको आगे का दिखाऊंगे इसको सिधा करके ये देखिए बिल्कुल उपर तक आ गई हूँ मैं इसे सीलती हुई पका कर लिय लेकिन थोड़ा सा हम इसको अंदर ले जाके ऐसे थोड़ा सा इस त्रेड को अंदर छोड़ देंगे लिजाके ताकि बिल्कुल इसके खुड़ने के कोई भी चांस ना रहे हैं यह देखिए फ्रेंट से यह हमारी एडी की सफाई कितने सफाई के साथ बनी है और यह देखि बिल्कुल लाइन से लाइन हमारी मिली है बिल्कुल पर उपर इसको पैर में डालके दिखाऊंगी और बहुत ही गोलाई के साथ हमारा यह आगे से बनी है सौक्स पूरा पैर इसमें आपका कवर हो जाएगा यह देखिए बहुत इस टेचेवल है यह देखिए कितनी सुन्दर बिल्कुल परफेक्ट इसकी शेप आई है यह देखिए यह इसका नीचे का हिस्सा है बिल्कुल लाइन से हमारी लाइन मिली है और ये हमारी एडी के बिल्कुल परफेक्ट शेप आई है ये इसका बैक साइड है ये देखिए बहुत सुन्दर फ्रेंड्स इसके लुक आई है तो आप एक बार इसको जुरूर ट्राइ करना और आपको एडीजाइन कैसा लगा मुझे कॉमेंट करके जरूर बताइए पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक कर लेजिए चैनल पे नई हो तो सब्सक्राइब कर लेजिए बैल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नई डिजाइन के साथ थैंक यू